Rajinder Singh Rahelu. शायद नाम न सुना हो, क्योंकि यह क्रिकेटर या फिल्मी हीरो नहीं है। बहुत ही गरीब परिवार में जन्मे Rajinder Singh Rahelu कभी अपने पैरों पर चल नहीं सके क्योंकि उन्हें बचपन में महज आठ महीने की उम्र में पोलियो हो गया था। लेकिन क्या आप सोच सकते हैं, एक व्यक्ति जिसके पैर इतने कमजोर है कि वह जिंदगी में अपन एक ही मात्रा पैरों पर खड़ा नहीं हो सका, वह 185 किलोग्राम वजन उठा सकता है? Rajinder Singh Rahelu यह कारनामा दिखा चुके हैं। उन्होंने 2014 कॉमनवेल्थ खेलों में हैवी वेट पावर लिफ्टिंग में 185 केजी वजन उठाकर रजत पदक जीत चुके हैं। Rajinder Singh Rahelu उन लोगों के लिए प्रेरणा है जो शारीरिक असक्षमता से पीड़ित है। 22 जुलाई 1973 को जन्मे राजिंदर को आठ महीने की उम्र में ही पोलियो हो गया था। उनका बचपन गरीबी और विकलांगता से लड़ने में बीता, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। सन 1996 में उन्होंने अपने मित्र से प्रेरणा लेकर वेट लिफ्टिंग में करियर बनाने की सोची। वे प्रैक्टिस करने के लिए ट्राईसाइकिल पर जाते थे और जहां ट्राईसाइकिल नहीं ले जा सकते थे, वहां वे अपने हाथों से चलकर जाते थे। कई मुसीबतें आई, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी और बहुत जल्द ही राष्ट्रीय स्तर पर पहचान बना ली। राजिंदर अपनी मेहनत से पावर लिफ्टिंग में कामयाब होते गए। सन 2004 में उन्होंने 56 किलोग्राम वर्ग में एथेंस पैरालंपिक खेलों में कांस्य पदक जीता। उन्होंने 2008 और 2012 पैरालंपिक खेलों में पावर लिफ्टिंग खेलों में भारत का प्रतिनिधित्व किया। 2012 पैरालंपिक खेलों में वे 175 किलोग्राम वजन उठाने में अपने तीनों प्रयासों में चूक गए, लेकिन उन्होंने हार नहीं मानी। उन्होंने 2014 कॉमनवेल्थ खेलों में शानदार प्रदर्शन करके 185 किलोग्राम वजन उठाकर में रजत पदक अपने नाम किया और आज वे युवाओं के लिए प्रेरणा स्रोत है। आज वे एक कोच के रूप में युवाओं एवं असक्षम बच्चों को ट्रेनिंग देते हैं। वे एक सच्चे हीरो है। उनके जैसे लोग हमारे लिए हर रोज एक नई आशा की किरण लेकर आते हैं, जो यह साबित करती है कि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Rajinder Singh Rahelu जैसे लोगों ने यह साबित किया है कि असंभव कुछ भी नहीं। Dash nothing is impossible.